इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा अस्सलाम आलेकूम रहमतुल्ला बरकातू इत्याद नूज में आप सबी काखर मक्तम हैं आज भी गोड से जिन्दा है आज का यही मौद्व है बापो हम शर्मिन्दा है गोड से की आउलाद जिन्दा है लगता है अब आईस्ता आईस्ता सोच फिक्र में भी तब्दिल आती जा रही है ऐसा डर भी लग रहा है कि क्या आप गोडसे को ये महात्मा वानने का मकमल आजम कुछ गोडसे वादी लोगों ने बना लिया है आज ही के दिन महात्मा गांदी को मनुवादी विचारधा से मतासिर संगी सोच फिक्र के नतुराम गोडसे ने राश्ट विता पर गूली चलाई आजाद भारत का पहला अतंकवादी भी इसे ही कहा जाता है यही यह भी सोचने की बात है जब से मोडी हुकूमत आई है तब से गोडसे की शान में कसीदे पढ़ने की वारदतों में इजाफा होता जा रहा है मुल्क के तारीख ने देखा कि आईवान में भी गोडसे जिन्दाबाद के नारे लगाए गए मतलब किस कदर हमारी सोच फिक्र में पस्ति आती जा रही है देश ने यह भी देखा कि राश्ट पीता महात्मा गांदी के कातिल का ना सिर्फ मंदिर बनाया गया बलकि इसकी जैनती तक का इतमाम किया गया देश ने यह भी देखा भारत का सविदान जो सबसे उपर है इससे बढ़कर ना तो कोई शक्त है ना कोई मजब ना इससे बढ़कर कोई दूसरा दस्तूर लेकिन यह भी देखा गया कि खुले आम सविदान को जलाया गया महात्मा गांदी और बाबा साहिवं बिड़कर का अपमान करने वालों ने तो खुले आम मुखालिफत शुरू की है भाजपा के सुखदेव सिंग गोगा मिडी ने तो खुले इजलास में कहा कि दलितों के हाथ पैर तोड़ देने चाहिए पर हर कोई खामोश तमाशाई बनता नजर आ रहा है मुल्क की दिशार दशा क्या होगी किसी को मालून नहीं जोर जबरदस्ती और मनवानी कारोबार का तमाशा हर रोज देखा जा रहा है यह कैसा दवर आया है कि सच बात करने वालों के आवाज को दवानी की कोशिश की जाती है कहने को लोग तंतर है कहने को यह भी कहा जाता है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा जमूरी मुल्क है यहाँ कहने लिखने की सबसे ज़्यादा आज़ादी है लेकिन मुझदा हुकूमत में सवाल नहीं पूछ सकते फिल्म अभी नताश तुर्गंस की नारे कहा कि मुल्क सिर्फ दो लोग चला रहे सोशल मेडिया पर किसी धर्म शेश को गाली देने वाले या इन्हें पाकिस्तानी कहने वालों की हिमायत तो होती है पर सरकार की पॉलुसियों पर सवाल करने पर सीधा देश दूरी का जाता है आज के दिन मनुदादी विचार धारा के गोडसे को जरूर याद करना चाहिए और गोडसे मनुदादी और धर्म के नाम पर नफरत का जहर घोलने वालों के मुखालिफत जरूर होनी चाहिए आज बेजन्दा है। आज जामिया के इहाते में एक नौजवान पिस्टॉल के साथ सड़क पर उतरता है। और एतिजाज करने वालों पर चलाता है। जिसमें मासुम और बेगुना शादाव फारुक के हाथ में गोली लगती है। जखमी शादाव अस्पताल में जेर इलाज है। जेनु की शहला राशीद कहती है। यहीं वो गोडसे की विचारदारा है जिसके बनियात पर हाथ में हत्यार लिए सर फिरे सड़क पर उतराते हैं। शहला राशीद ने ट्वीट के जरीए कहा कि जामिया में हमला हाथ में पिश्टल लिये एक शक्स के जरीए गोली चलाना नहीं है। यहाँ एक दाश्तगर्द हमला है। जिसे राशीद की विचारदारा से मतासिर एक संगी सोच के शक्त ने किया है। जो क्यामिक्षा, नरेंदर मोदी और अन्राक ठाकोर के जरीए तशद्दूत के अपील का नतीजा है। जेनुए के ही कनया कुमार ने कहा है इससे पहले की पुरा देश बरबाद हो जाए। लोगों को जागना चाहिए। रफ्तार तो किया गया है, पर पुलिस पर भी सवाल उठाए जा रहे। इन्होंने कर लिया है। तभी तो शाहिन बाग के लोगों को अमिच्छा करंड दे कर मारना चाहते हैं। पर वे शर्मत देहलिक के मजजिदों को गिराना चाहते हैं। संबित पातरा शाहिन बाग के लोगों को जहादी कहते हैं। या नार्ची और सिये का विरोध करने वालों को पाकिस्तानी कहा जाता है। एतजाज करने वालों को जूते मारने के बाद कही जाती है। शोलों में सियासी रोटी ऐसे की गई थी। एक बार फिर राम भगत गोपाल जैसे नौजवानों को गोड से की रहा पर धकेल कर देश के अपता अखंडता को नुकसान पहुचा कर समाज में गांधिवादी विचारदारा खत्म करने के मनसुबे के जरिए। फिर से जलते धुआं अंगारों पर एक्तादार का तक्ता हासिल करना चाते हैं। ताकि समाज माशरा और अवाम हकुमत से रोजगार और बैतर जिंदगी पर सवाल न पूछे। और यूही लाशों पर अपना सियासी तक्त मैफूज रहे। आज जो राम भागत गोपाल ने गोली चलाई है यहाँ विचारधारा से मुतासिर है। जिसके नताइज बहुत खतरनाक होने वाले हैं। जिसका शायद ऐसास मुल्क के शेहरियों को बहुत कम है। क्योंके दैशत गर्दी फिर गोड से की हो या राम भागत की हो जिसकी कीमत बहुत बड़ी इस देश को चुकाने पड़ेगी। इत्याद मुद देखने करें चुक्रिया। अल्ला हाफिस।